नमस्कार दोस्तों, वेदांता लिमिटेड कंपनी के स्टॉक की सबसे बड़ी अपडेट 2024 में क्या होगा कुछ नया। दोस्तों इस बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। अगर आप भी वेदांता लिमिटेड कंपनी के इन्वेस्टर हैं तो आपको एक बड़ी अपडेट के बारे में जानकारी देंगे। और वेदांता कंपनी वर्तमान समय में डिविडेंड के लिए ही जानी जाती है। कंपनी ने दिसंबर में 2023 के अंत में डिविडेंड दिया है और कंपनी अपने रिटर्न को लेकर चर्चा का विषय बन चुकी है। आज के समय में स्टॉक मार्केट में कंपनियां बहुत कम प्रॉफिट और नुकसान ज़्यादा कर रही है और वेदांता लिमिटेड कंपनी के स्टॉक में भी पिछले छः महीने में नुकसान देखा गया है। अगर आपने इस कंपनी के स्टॉक की खरीदारी कर बहुत पहले कर ली थी या फिर आपने बावन वीक में उच्चतम कीमत पर इस कंपनी के स्टॉक खरीदा होगा तो आपको भी अभी तक नुकसान हो रहा होगा। पिछले छः महीने के आंकड़ों से पता चलता है कि कंपनी के स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। कंपनी का स्टॉक लगभग बीस रुपया की गिरावट देखने को मिली है। अभी कंपनी के स्टॉक दो सौ अंठावन रुपये तक पहुंच गया है। जब भी कंपनी के तरफ से डिविडेंड की न्यूज आती है तो कंपनी के स्टॉक में तेज़ी देखने को मिलती है। वेदांता लिमिटेड कंपनी के बारे में मार्केट में एक खबर बहुत तेज़ी से फैल रही है कि कंपनी के स्टॉक में इतना ज़्यादा रिटर्न नहीं मिल पाया है। हालांकि कंपनी हर बार अच्छी मात्रा में डिविडेंड दे रही है, इससे इन्वेस्टर को थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल जाता है, लेकिन स्टॉक से इतना फ़ायदा नहीं मिलता है क्योंकि 2023 में भी कंपनी के स्टॉक में इतनी अच्छी बढ़ोतरी नहीं हुई है। पाँच साल में दिया है केवल इतना ही रिटर्न। वेदांता लिमिटेड कंपनी के स्टॉक में केवल पिछले पाँच साल में 33% बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है और वेदांता कंपनी के स्टॉक पिछले पाँच साल में केवल इन्वेस्टर को आप पैंसठ रुपया का ही रिटर्न दिया है। मतलब पिछले पाँच साल के अंदर में इन्वेस्टर को कोई अच्छा खासा फ़ायदा इस कंपनी के स्टॉक से नहीं मिला है। वेदांता कंपनी के स्टॉक में तभी हमें बढ़ोतरी देखने के लिए मिलती है जब इस कंपनी के स्टॉक में डिविडेंड की खबर मार्केट में आती है, जैसा कि दिसंबर में भी देखा गया और फरवरी के महीने में भी यही स्थिति कंपनी के स्टॉक में उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि कंपनी फरवरी में अपना फाइनेंस रिपोर्ट प्रस्तुत करती है जिसमें डिविडेंड की खबर पहले से ही आ जाती है। अगर कंपनी का बिजनेस आगे अच्छा चला तो कंपनी के स्टॉक में बढ़ोतरी होने की चांस है। हल्की गिरावट कंपनी के स्टॉक में हर साल देखने को मिलती है और आने वाले समय में अगर कंपनी अच्छी ढंग से काम करेगी तो कंपनी के स्टॉक में कुछ अच्छा हो सकता है। इसी तरीके के अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि स्टॉक मार्केट की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
वेदांता लिमिटेड कंपनी के स्टॉक की चर्चा इस वीडियो में इसलिए की है क्योंकि 2023 बीत चुका है और 2000 2024 में वेदांता लिमिटेड कंपनी के बारे में कुछ नई अपडेट आएगी जिसका असर कंपनी के स्टॉक पर भी होगा। अब कंपनी फरवरी में अपना दिसंबर के क्वार्टर रिपोर्ट भी प्रस्तुत कर सकती है।